नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं एक और नई रेसिपी। आज के इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल ब्रेड रोल। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे घर पर हम वेजिटेबल ब्रेड रोल को तैयार कर सकते हैं। जानने के लिए आपको बने रहना वीडियो के अंत तक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक नज़र डाल लेते हैं ingredients पर जो हम इस रेसिपी को तैयार करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। कंप्लीट डिटेल के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के चेक कर सकते हैं। दोस्तों, हम यहाँ पर ले रहे हैं 300 ग्राम आलू, जिसे हमने बॉयल कर रखा है और इसे अब हाथ से मैश कर देंगे। इसके साथ ही इस बाउल में हम ऐड कर देंगे 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक ग्रेटेड शिमला मिर्च और एक ग्रेटेड प्याज। इसके अलावा हम ऐड कर रहे हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच Garam Masala, 1 चम्मच लाल मिर्च, 1/4 चम्मच काली मिर्च और 1 चम्मच चावल का आटा। अब हाथ की सहायता से हम वेजिटेबल्स और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे मसाले और वेजिटेबल्स अच्छे से मिक्स हो चुकी है, तो हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। दोस्तों, इसके बाद हम ले लेते हैं Bread. Bread को हम साइड से कट कर लेंगे। इसी तरह एक एक करके हम अपने सारे ब्रेड्स को कट करके रख लेंगे। दोस्तों, इसके बाद हम कटे हुए ब्रेड को एक साइड से दूध में डिप कर लेंगे और उसे अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा ब्रेड अच्छे से स्क्वीज़ हो चुका है। तो अब हम इसमें स्टफिंग को फिल कर लेते हैं। स्टफिंग का एक लंबा गोला बना लेंगे और उसको डायगनली ब्रेड के ऊपर प्लेस करके ब्रेड को रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद इसे हल्के हाथों से अच्छे से प्रेस कर लेंगे और पूरी तरह स्टफिंग को इसके अंदर फिल कर लेंगे। इस तरह से हमने ब्रेड रोल बना करके तैयार कर लेने हैं। एक एक करके हम सारे ब्रेड्स को इसी तरह बना लेंगे। जैसा आप देख सकते हैं हमारे ब्रेड रोल बन चुके हैं। तो अब हम एक बर्तन में मिला लेते हैं 300 मिलीलीटर तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसके बाद एक एक करके सारे ब्रेड रोल्स को इसमें फ्राई कर लेंगे। ब्रेड रोल्स को खाने में क्रिस्पी बनाने के लिए इन्हें डीप फ्राई कर लेंगे।
जैसा कि आप देख सकते हैं ब्रेड रोल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो अब हम उन्हें निकाल लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से हमारी स्वादिष्ट वेजिटेबल ब्रेड रोल की रेसिपी बन करके तैयार हो जाती है। चलिए इसे फटाफट सर्व कर लेते हैं। दोस्तों इसे हम सर्व कर रहे हैं टोमेटो केचप के साथ। आप इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं और घर पे कभी गेस्ट आए तो इजीली फटाफट बना सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.